हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? सभी का स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Avdhesh Kumar kamat पर। गाइस, जैसा कि हमने एक केस स्टडी सीरीज स्टार्ट की थी और रियल नंबर का मैंने एक केस स्टडी आपको करवाया भी और बताया कि कैसे इसको अटेम्प्ट करना है। तो गाइस, आज मैं आपके साथ polynomial का केस स्टडी डिस्कस करने वाला हूँ जो कि इस साल के सीबीएसई sample paper से लिया गया है। गाइस, ये बेसिक का है और ऐसा कुछ नहीं है कि बेसिक का है तो इजी है या मुश्किल है या स्टैंडर्ड का होता तो मुश्किल है। गाइज, हमें इसको करने का तरीका सीखना है और कैसे टाइम बचाना है ये सीखना है, क्योंकि ये थ्योरेटिकल अगर हमें पता है अच्छे से, अगर हमने बेसिक अच्छे से किया है polynomial का, तो हमें इन सभी क्वेश्चन में कोई आपके पास दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ कि हमें केस स्टडी वाले क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन को देखना है, then देखना है कि क्या अगर हमें इन्फॉर्मेशन मांगा है तो ही हम इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे। तो जैसा कि पहला है कि name the shape in which the wire is bent, किस शेप में ये वायर बेंट है। तो गाइस, जब भी हमें ये शेप दिखाई दे, जब भी गाइस हमें ये शेप दिखाई दे तो हमें समझ जाना है कि ये शेप बच्चों क्या है। अगर ये शेप इस तरीके से, तो गाइस ये हमारे पास पैराबोला है। गाइस क्या है? पैराबोला। तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन दिया है पैराबोला का, मस्त हमारे पास फर्स्ट का जो आंसर है गाइस वो है पैराबोला। गाइस पैराबोला की बात करूँ तो गाइस पैराबोला ऐसा ही नहीं, कुछ इस तरीके से भी होता है, इस तरीके से भी हो सकता है और इस तरीके से भी हो सकता है, ठीक है। तो गाइस ये जो भी हमारे पास अभी ये पैराबोलिक पाथ बनता है, अब अभी हम सिर्फ अपवर्ड एंड डाउनवर्ड की बात कर रहे हैं। तो गाइस ये बेसिकली क्वाड्रेटिक polynomial के लिए फॉर्म होता है, जो कि a x square plus b x plus c की फॉर्म में होगा इस, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी हमारे पास क्वाड्रेटिक polynomial होगा तो हमारे पास जो है आपके पास ग्राफ पैराबोलिक पाथ बनाएगा। तो इस जो हमारे पास केस स्टडी के लिए जो ये वायर बेंट है गाइस वो पैराबोलिक शेप में है। तो फर्स्ट का आंसर जो है गाइस डी है। सेकेंड पूछ रहा है how many zeros. Guys जैसा कि आपको दिख रहा है कि बेंट हमारे पास जो वायर है वो इन दो पॉइंट्स माइनस वन और थ्री, गाइस आप देख पा रहे हैं माइनस वन और थ्री से गुजर के जा रही है। तो गाइस जीरोस जो होंगे हमारे पास इस क्वेश्चन के लिए वो माइनस वन कॉमा थ्री हो जाएगा, ठीक है, because यहाँ से हमारे पास लाइन जा रही है। वैसे डिसाइड जो है बेटा y equal to p of x इस, और अगर हमारे पास polynomial डिफाइन कैसे वो बताता है, y equal to p of x भी हो सकता है और x equal to p of y भी हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसा सच कुछ डिफाइन नहीं किया गया है। तो हमारे पास यहाँ पर ये देख रहे हैं कि हमारा जो ये बेंडिंग वायर है, ये पैराबोलिक पाथ है, वो इन दो पॉइंट माइनस वन और थ्री से पास होके जा रहा है गाइज, इसलिए हमारे पास जीरो माइनस वन कॉमा थ्री है। और इस क्वेश्चन के लिए इसलिए हमारे पास गाइज आंसर जो है वो हमारे पास क्या होगा गाइज, आपके पास जो है माइनस वन एंड थ्री, तो ठीक है। बट सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा है कि how many zeros, तो क्योंकि दो बार टच करते हुए जा रहा है गाइज, एक्स एक्सिस को ध्यान रखना, अगर हमारे पास ये एक्स एक्सिस को कट करते हुए जा रहा है दो बारी, इसलिए बेटा हमारे पास जो है आपके पास इसके जीरोस कितने होंगे, टू होंगे। दूसरी बात, थर्ड क्वेश्चन में पूछ रहा था जीरोस कौन कौन से, तो guys minus one comma three, इसमें हमें ग्राफ की आवश्यकता पड़ी because अभी हमारे पास इन तीन क्वेश्चन में ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन या Polynomial नहीं गिवन थी जिससे हमें ये पता लग सके कि गाइस जीरोस क्या हैं। लेकिन बाय फिगर, अब फिगर नहीं होता तो हमें पता नहीं लगता कि ये माइनस वन और थ्री पे गाइस इंटरसेक्ट कर रही है हमारे एक्स एक्सिस को, तो ये जीरोस हैं। तो इसलिए गाइस हमें केस स्टडी में यही तो पता लगाना है कि कब हमें फिगर देखना है कब नहीं देखना है, करेक्ट। तो I think ये समझ में आ गया होगा। फोर्थ क्वेश्चन की बात करें गाइस, तो what will be the expression for polynomial. अब गाइस अगर आपको बेसिक नहीं पता तो आप ये चीज़ नहीं कर पाओगे। एक चीज़ बताओ गाइस, क्योंकि हमें पता लग गया कि हमारे पास जीरोस क्या क्या हैं, तो गाइस जीरोस हमारे पास अल्फा और बीटा हम मान लेते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो जीरोस हमें पता लग गए that is minus one and three, मतलब अल्फा हमारे पास वन माइनस वन ले लेते हैं, बीटा थ्री ले लेते हैं गाइस, क्योंकि हमारे पास हमें पता है कि अगर हमारे पास सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस गाइस पता हो तो हम क्वाड्रेटिक Polynomial फाइंड कर सकते हैं। तो अगर मैं अल्फा प्लस बीटा करूँ, मतलब माइनस वन प्लस थ्री को ऐड करूँ तो प्लस टू आएगा गाइस, ठीक है, और अल्फा इंटू बीटा करूँ तो गाइस माइनस थ्री आएगा, करेक्ट। अब हमारे पास जो है, सॉरी एक मिनट में माइनस थ्री फिर से लिख लेता हूँ, माइनस थ्री आएगा गाइस, ठीक है। तो गाइस क्योंकि हमारे पास क्वाड्रेटिक Polynomial का जो फॉर्मूला होता है k x square minus alpha plus beta x plus alpha into में बीटा, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है गाइस। मैं पुट कर देता हूँ और के हमारे पास कांस्टेंट है x square, guys alpha plus beta हमारे पास टू है तो यहाँ पर माइनस टू एक्स हो जाएगा और alpha beta guys minus three तो माइनस थ्री हो जाएगा। जैसा कि ऑप्शन में देख रहे हैं कि हमारे पास सी ऑप्शन करेक्ट आ रहा है गाइस, तो ये बहुत ही आसानी के साथ आपको मिल गया। हाँ, लेकिन अगर आपको बेसिक नहीं पता है Polynomial चैप्टर गाइस तो आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर सकते। तो गाइस ये ध्यान रखने वाली बात है और उसको जरूर करें, ध्यान रखें बार बार। तो गाइस इस तरीके से आपका फोर्थ हो गया। अब फिफ्थ की बात करते हैं गाइस। तो गाइस जैसा कि फिफ्थ में आपको देख पा रहे हो आप लोग कि ये पूछ रहा है कि हमारे पास इस जो वैल्यू है x equal to minus one, तो गाइस इस Polynomial के x equal to minus one पे वैल्यू क्या होगी। अब देखिए, क्योंकि हमारे पास पता है कि हमारे पास एक जीरो Polynomial हमेशा जो है जीरो आता है उसी वैल्यू पे। अब कैसे, क्योंकि हमें ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है माइनस वन कॉमा थ्री इसका जीरोस है, तो अगर माइनस वन मैं इस Polynomial में पुट करूँगा तो गाइस वो जीरो आएगा ही आएगा। बट हमें हमने अभी Polynomial क्या फाइंड किया है guys, x square minus two x minus three. अगर मैं इसमें माइनस वन पुट करता हूँ गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं पुट कर रहा हूँ, तो माइनस वन का स्क्वायर Minus two minus one and minus three. तो पुट करने का माइनस वन का square plus one minus minus plus two minus three guys zero आ गया हमारे पास। तो गाइज मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट जो है हमारे पास वो पता होना चाहिए, बेसिक पता होना चाहिए, केस स्टडी है, किसी भी टाइप का क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। तो आपने देखा जीरो आंसर आ गया। तो गाइज इसीलिए केस स्टडीज़ को करने से पहले आप डायरेक्ट क्वेश्चन पर आएँ और फिगर ना देखें, अपना टाइम वेस्ट ना करें। हाँ, अगर आपको इन्फॉर्मेशन की आवश्यकता पड़ती है तो ज़रूर देखें ऊपर गाइज। तो इस तरीके से आप कर सकते हो इन टाइप के क्वेश्चन को। तो गाइज ये Polynomial का है, और भी मैं अपर लेवल के क्वेश्चन भी लेके आऊँगा इनके स्टडी में। मैं चाहता हूँ कि आपका डर जो है ख़त्म हो जाए और एक लेवल वाइज चले आपके स्टडीज़ को भी लेकर गाइज। तो इसमें से वैसे तो पाँच में से चार करने हैं आपको, बट मैंने आपको यहाँ पर पाँचों सॉल्व करवा दी है गाइज। कोई डाउट रहे तो प्लीज़ कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep practicing and take care, bye bye.